आज हम लोग क्लास टेन संस्कृत का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे और ये बोर्ड एग्जाम आपको महत्व बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो है कि सौ सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। सबसे पहला कि मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित है? तो मंगलम पाठ में पांच मंत्र हैं। उसके बाद एक मृत्यु के वश में कौन कर सकते हैं? तो मृत्यु को वश में विद्वान लोग कर सकते हैं। उसके बाद उपनिषदों की संख्या कितनी है? तो उपनिषद जो उपनिषद जो कुल है वो 108 है, वो उपनिषद कुल 108 हैं। उसके बाद चलते हैं चार नंबर पर। चार नंबर उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? तो उपनिषद में परम पुरुष महिमा का वर्णन किया गया है। उसके बाद है कि कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो कौमुदी महोत्सव पाटलिपुत्र में मनाया जाता है। उसके बाद किसके शासनकाल में पाटलू पाटलिपुत्र की शोभा और रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी? तो वो है चंद्रगुप्त मौर्य। उसके बाद चलते हैं सातवें नंबर क्वेश्चन पर। सातवां नंबर क्वेश्चन है कि सत्य का खजाना कहाँ है? तो सत्य का खजाना कहाँ है? तो देवलोक में। उसके बाद एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन है? तो वो है गांधी सेतु, जो कि पटना में है। उसके बाद चलते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? सिखों के दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। उसके बाद चलते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन पर। तो दसवां नंबर क्वेश्चन है कि कट्टू कुट्टू नीमता के रचनाकार कौन है? कुट्टू नीमता के रचनाकार हैं दामोदर गुप्त। उसके बाद है कि पाटलिपुत्र का बुद्ध काल में क्या नाम था? तो पाटलिपुत्र का बुद्ध काल में नाम था पाटलिग्राम। उसके बाद है महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? महावीर मंदिर पटना में स्थित है। उसके बाद चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पर। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि आलस कथा पाठ कहाँ से संकलित है? यानी आलस पाठ कथा कहाँ से लिया गया है? तो वो है अग्नि पुराण। उसके बाद है कि चौदह नंबर, मनुष्य को धन कौन नष्ट कर देता है? सॉरी, मनुष्य को कौन नष्ट कर देता है? तो मनुष्य को जो है आलस नष्ट कर देता है। उसके बाद भीषण भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता? तो वो है आलसी, वो है आलसी। उसके बाद है सोलह नंबर क्वेश्चन कि मैथिल कवि कौन था? मैथिल कवि कौन था? तो वो थे विद्यापति, विद्यापति। उसके बाद है आलस कथा पाठ के लेखक कौन है? तो आलस कथा पाठ के लेखक हैं विद्यापति। उसके बाद इंद्राणी का वर्णन किस वेद में है? तो इंद्राणी का वर्णन जो सामवेद में है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि क्षमा राव, क्षमा राव किस काल के लेखक थे? तो वो थे आधुनिक काल के। उसके बाद आधुनिक संस्कृत साहित्य लेखिका में कौन प्रसिद्ध है? तो वो है क्षमा, क्षमा राव। उसके बाद शंकर चरित्रम की रचना किसने की? तो वो थे पंडित क्षमा राव, पंडित क्षमा राव। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट बाईस नंबर क्वेश्चन कि जनक की सभा में शास्त्रार्थ कुशली कौन विदुषी रहती थी? तो वो थी गार्गी। उसके बाद इस देश का गुणगान देवता लोग करते हैं, किस देश का? तो वह है भारत। भारत का जो गुणगान देवता लोग भी करते हैं। उसके बाद है कि भारत भूमि किससे सेवित है? तो भारत भूमि जो सागर से, पर्वत से, झरना से, सभी चीज से सेवित है। भारत में तीनों चीजें हैं।
उसके बाद चलते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि जगत का गौरव कौन है? तो जगत का गौरव है भारत। उसके बाद है भारत महिमा पाठ का प्रथम पद या श्लोक कहाँ से लिया गया है? तो वह है विष्णु पुराण से। उसके बाद है जगत का गौरव कैसा है? तो जगत का गौरव शोभनीय है। उसके बाद चलते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कि नीति श्लोक के रचनाकार कौन है? तो नीति श्लोक के रचनाकार है महात्मा विदुर। उसके बाद है प्रश्नोत्तर रूप में कौन ग्रंथ है? तो वो है विदुर नीति। उसके बाद है नेरक, नेरक के कितने द्वार हैं, यानी नरक के कितने द्वार हैं? तो नरक के तीन द्वार हैं। उसके बाद चलते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन सर्वश्रेष्ठ धन है? कौन सर्वश्रेष्ठ धन है? तो वो है धर्म। कौन सर्वश्रेष्ठ धन है? तो वो है धर्म। सबसे बड़ा धन जो है धर्म है। उसके बाद है कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है? वो है विद्या। कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है? वो है विद्या। उसके बाद है तैतीस नंबर, तो नीति श्लोक के रचनाकार कौन है? तो नीति श्लोक के रचनाकार है महात्मा विदुर। उसके बाद है चौंतीस नंबर क्वेश्चन कि प्रश्नोत्तर रूप में कौन ग्रंथ है? प्रश्नोत्तर रूप में कौन सा ग्रंथ है? तो वो है विदुर नीति। उसके बाद है पैंतीस नंबर क्वेश्चन, नरक के कितने द्वार हैं? तो वो है तीन। उसके बाद है कौन सर्वश्रेष्ठ धन है? तो वो है धर्म। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट सैंतीस नंबर क्वेश्चन पर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है? तो वह है विद्या। उसके बाद अड़तीस नंबर क्वेश्चन, कर्मवीर कथा समाज के किस वर्ग की कथा है? तो वह दलित की कथा है। उसके बाद चलते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन कि स्नातक स्नातक परीक्षा में राम प्रवेश ने विद्यालय में कौन सा स्थान प्राप्त किया था? तो वो था प्रथम। उसके बाद एक कर्मवीर कहाँ का रहने वाला था? तो कर्मवीर भीखन टोला का रहने वाला था। उसके बाद इकतालीस नंबर कि कर्मवीर राम परेश राम, कर्मवीर राम प्रवेश राम ने कहाँ उन्नत स्थान पाया? तो वो पाया था केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में, केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में। उसके बाद चलते हैं बयालीस नंबर कि भीखन टोला किस प्रांत में है? भीखन टोला बिहार में है। उसके बाद चलते हैं आर्य समाज की स्थापना किस नगर में हुई? तो आर्य समाज की स्थापना जो है वो मुंबई में हुई थी। आर्य समाज की स्थापना जो है मुंबई में हुई थी। उसके बाद आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? तो आर्य समाज की स्थापना जो है अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी। उसके बाद है कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद। आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद। उसके बाद आर्य समाज के संस्थापक जो स्वामी दयानंद, उनका निधन कब हुआ? तो उनका निधन हुआ था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में और निधन हुआ था हत्या के माध्यम, इनकी जो हत्या कर दी गई थी अजमेर में अठारह सौ तिरासी में। उसके बाद है कि समाज सुधारक कौन थे? समाज सुधारक थे स्वामी दयानंद, स्वामी दयानंद। उसके बाद थे कि मंदाकिनी वर्णन पाठ के रचनाकार कौन है? तो मंदाकिनी वर्णन पाठ के रचनाकार है महर्षि वाल्मीकि। उसके बाद है उनचास नंबर कि मंदाकिनी वर्णन पाठ में किस नदी का वर्णन है? तो वह है मंदाकिनी नदी का वर्णन है। उसके बाद अयोध्या कांड किस ग्रंथ का भाग है? तो अयोध्या कांड जो है रामायण का भाग है। उसके बाद है इक्यावन नंबर क्वेश्चन कि मंदाकिनी राजराज, मंदाकिनी राजराज की क्या दिखती है? मंदाकिनी क्या दिखती है? तो कैसी दिखती है? तो नली, ललीली मीब, नलीली मीब। उसके बाद मंदाकिनी नदी किस पर्वत के प्रकट निकट प्रवाहित होती है? मंदाकिनी नदी किस पहाड़ के निकट प्रवाहित होती है? तो वह चित्रकूट पर्वत, चित्रकूट पर्वत। उसके बाद व्याघ्रपथिक कथा के रचनाकार कौन है? तो व्याघ्रपथिक कथा के रचनाकार है नारायण पंडित, तो वो है नारायण पंडित। उसके बाद चौवन नंबर, कुत्र तब कंकरम, यह किसने कहा? कुत्र तब कंकनम, कुत्र तब कंकनम, तो वह बूढ़े बाघ ने कहा था। वो किसने कहा था? बूढ़े बाघ ने कहा था। उसके बाद है पचपन नंबर कि पथिक कहाँ फंस गया? पथिक कहाँ फंस गया? तो पथिक फंस गया कीचड़ में, पथिक फंस गया कीचड़ में। उसके बाद है छप्पन नंबर कि हितोपदेश का अर्थ है, हितोपदेश का क्या अर्थ है? हित का उपदेश, हित का उपदेश यानी अच्छाई का उपदेश देना। उसके बाद है संतावन नंबर, पथिक किसके द्वारा मारा गया और खाया गया? तो वह है बूढ़े बाघ द्वारा। उसके बाद है कर्णस्य दानवीरता पाठ कहाँ से लिया गया है? कर्णस्य दानवीरता जो है कर्णभार से लिया गया है, कर्ण भार से लिया गया है। उसके बाद है उनसठ नंबर, सूर्यपुत्र कौन था? सूर्यपुत्र कौन था? तो वो था कर्ण। उसके बाद है कर्ण किसके पक्ष में युद्ध लड़ रहा था? तो कर्ण कौरव के पक्ष में युद्ध लड़ रहा था। उसके बाद है इकसठ नंबर, कर्ण किसका पुत्र था? तो कर्ण कुंती का पुत्र था। उसके बाद चलते हैं बासठ नंबर, बासठ नंबर है कर्णभार नाटक किसकी रचना है? तो कर्णभार किसकी रचना है? तो वह भास की रचना है। उसके बाद है विश्व शांति पाठ में किस वातावरण का चित्रण किया गया है? तो वह अशांति। उसके बाद है बैर को कौन बढ़ाता है? तो बैर को जो है स्वार्थ बढ़ावा देता है। उसके बाद है पैंसठ नंबर, किसके छह अंग है? किसके छह अंग है? तो वह है वेद। किसके छह अंग है? तो वह है वेद। उसके बाद है शास्त्रकारा पाठ किस शैली में? शास्त्रकारा पाठ किस शैली में? तो वह प्रश्नोत्तर शैली में। उसके बाद है अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहे हैं? तो अनेक राज्यों में परस्पर शीत युद्ध चल रहे हैं, शीत युद्ध चल रहे हैं। उसके बाद है अड़सठ नंबर कि ज्ञान का शासक कौन होता है? तो ज्ञान का शासक होता है शास्त्र। उसके बाद वेदांग कितने हैं? तो वेदांग जो कुल छह वेदांग हैं। उसके बाद है सत्तर नंबर, विश्व शांति पाठ में किस वातावरण का चित्रण किया गया है? तो वह है अशांति, वह है अशांति। उसके बाद चलते हैं इकहत्तर नंबर है कि बैर को कौन बढ़ाता है? तो बैर को बढ़ाता है स्वार्थ। उसके बाद है किसके छह अंग है? तो किसके छह अंग है? तो वह है वेद, वेद के छह अंग हैं। उसके बाद है शास्त्रकारा पाठ किस शैली में है? तो शास्त्रकारा पाठ प्रश्नोत्तर शैली में है। उसके बाद चलते हैं चौहत्तर नंबर कि अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहे हैं? तो अनेक राज्यों में परस्पर शीत युद्ध चल रहा है। उसके बाद है पचहत्तर नंबर, ज्ञान का शासक कौन होता है? तो वो है शास्त्र। उसके बाद छिहत्तर नंबर है वेदांग कितने? तो वेदांग है छः। उसके बाद है सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, सांख्य दर्शन के संस्थापक कौन है? सांख्य दर्शन के संस्थापक हैं कपिल। उसके बाद न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? तो वह है गौतम। उसके बाद है चरक संहिता क्या है? चरक संहिता क्या है? तो वह है आयुर्वेद शास्त्र, आयुर्वेद शास्त्र।
उसके बाद है अस्सी नंबर, वृहत संहिता के रचनाकार कौन है? वह है वराहमिहिर, वराहमिहिर। उसके बाद है कृषि विज्ञान को किसने लिखा था? कृषि विज्ञान को पराशर ने लिखा था। उसके बाद है मीमांसा दर्शन के संस्थापक कौन है? तो मीमांसा दर्शन के संस्थापक थे जैमिनी। उसके बाद है तिरासी नंबर क्वेश्चन, ज्योतिष के रचयिता कौन है? ज्योतिष के रचयिता कौन है? तो वह है लगधर। ज्योतिष के रचयिता कौन है? वो है लगधर। उसके बाद है निरुक्त के रचयिता कौन है? निरुक्त के रचयिता है यास्क। निरुक्त के रचयिता है यास्क। उसके बाद है पचासी नंबर, अशांति सागर के तटों के बीच कौन स्थित है? वो है संसार। वो कौन है? संसार। उसके बाद है छियासी नंबर कि अशांति के कितने कारण? तो अशांति के दो कारण है, अशांति के दो कारण है। उसके बाद है अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहा है? तो वह शीत युद्ध। उसके बाद अट्ठासी नंबर है कृषि विज्ञान को किसने लिखा? तो उसने लिखा था पराशर ने। उसके बाद चलते हैं कि मीमांसा दर्शन के संस्थापक कौन है? मीमांसा दर्शन के संस्थापक है जैमिनी। उसके बाद है ज्योतिष के रचयिता कौन है? ज्योतिष के रचयिता है लगधर। उसके बाद निरुक्त के रचयिता कौन है? तो वह है यास्क, वो है यास्क। उसके बाद है अशांति सागर के तटों के बीच कौन स्थित है? वो है संसार। उसके बाद है तिरानवे नंबर, अशांति के कारण कितने हैं? तो वह है दो। उसके बाद है अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहे हैं? तो वह है शीत युद्ध। उसके बाद है पंचानवे नंबर कि कर्ण से दानवीरता पाठ के लेखक कौन है? तो वह है भास। उसके बाद है कर्ण के कवच कुंडल की क्या विशेषता थी? तो उसकी विशेषता थी कि उसे भेदा नहीं जा सकता था। उसके बाद है कि कवच और कुंडल किसके पास होता? कवच और कुंडल कर्ण के पास था। उसके बाद है अंठानवे नंबर, अर्जुन किसके पक्ष से युद्ध लड़ रहा था? तो अर्जुन जो है पांडव के पक्ष से युद्ध लड़ रहा था। उसके बाद है व्याघ्रपति कथा किस ग्रंथ से लिया गया है? तो वह हितोपदेश। उसके बाद है क्रिया किसके बिना भार स्वरूप हो जाता है? क्रिया किसके बिना भार स्वरूप हो जाता है? तो वह है ज्ञान। उसके बाद चलते हैं एक सौ एक नंबर देखते हैं। तो एक सौ एक नंबर है कि नाचने के समान कौन दिखता है? तो नाचने के समान पर्वत दिखता है, नाचने के समान पर्वत दिखता है। उसके बाद एक सौ दो नंबर है स्वामी दयानंद का जन्म कहाँ हुआ था? स्वामी दयानंद जन स्वामी दयानंद का जन्म गुजरात के टंकारा में हुआ था। कहाँ हुआ था? गुजरात के टंकारा।